बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to my channel cooking with Malika. उम्मीद है कि आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, आमीन सुम्मा आमीन। तो व्यूवर्स, आज हम बहुत ही क्रिस्पी किस्म के, बहुत ही क्रंची किस्म के potato fries बनाने जा रहे हैं, वो भी बहुत जल्दी। बहुत ही क्रिस्पी बनेंगे, बहुत मज़ेदार बनेंगे। बाज़ार के कुरकुरे तो आप बिल्कुल ही भूल जाएंगे, इतने क्रिस्पी ये बनने वाले हैं potato fries. तो व्यूवर्स, ये मज़ेदार से और बहुत ही ज़्यादा crispy potato fries हमने कैसे रेडी किए, इंशाल्लाह मैं आपसे ज़रूर शेयर करूंगी। लेकिन उससे पहले आपसे हम बड़ी रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक और शेयर कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको मेरी नई नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन फ़ौरन से मिल सके, जो फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो चलिए बस देख लेते हैं कि potato fries कैसे रेडी हुए। यहाँ पे मैंने दो बड़े साइज़ के आलू ले लिए हैं। सबसे पहला काम तो हमें ये करना है कि इनके छिलके उतारने हैं। मैं पिलर की मदद से उतार रही हूँ। पिलर की मदद से उतारेंगे तो बारीक बारीक छिलके उतर जाएंगे। तो बस इसी तरह ही हमने दो आलूओं के छिलके उतार के साइड पे कर लिए हैं। अब हमें एक ले लेना है ग्रेटर, यानी कि कद्दूकश। उसकी मोटी साइड से आलूओं को कद्दूकश कर लेना है। तो भी बस इस तरह कद्दूकश करने से इसके लच्छे थोड़े लंबे लंबे से बनेंगे, इसलिए कोशिश कीजिएगा कि आलूओं का साइज़ थोड़ा सा लंबा हो। तो यहाँ पे बस हमने दोनों ही आलूओं को ग्रेट कर लिया है और इसके लच्छे बना लिए हैं। अब दूसरा स्टेप है कि इसको हमने धो लेना है। धोने के लिए यहाँ पे खुला पानी इस्तेमाल होगा। मैं आपके सामने ये एक दफ़ा आपको दिखा दूँ कि इसका कितना गदला पानी होता है। इसके अंदर बहुत ज़्यादा स्टार्च होती है, जो कि साफ़ करना बहुत ज़रूरी है। तो यहाँ पे मैंने इसको अच्छे तरीके से धो लिया है और बास्केट में डाल के थोड़ी देर के लिए रख देते हैं ताकि इसके अंदर से जितना भी एक्स्ट्रा पानी है वो सारा निकल जाए। तो ये बस तकरीबन 10 मिनट के लिए इसको रखा है। तो पानी आप देख सकते हैं काफ़ी हद तक निकल चुका है। अब ये जो हमारे पोटैटो के कद्दूकश किए हुए पीसीस हैं ये अच्छे तरीके से खुश्क हो चुके हैं। इसको शिफ्ट कर देते हैं एक बाउल के अंदर और इसके अंदर शामिल कर देते हैं कॉर्नफ्लोर। कॉर्नफ्लोर इतना शामिल करेंगे कि जिससे ये सारे ही पोटैटो के पीसेस अच्छे तरीके से कवर हो जाएं, कोट हो जाएं। पहले यहाँ पे 2 से 3 टीस्पून भर के शामिल कर देंगे कॉर्नफ्लोर और इसको मिक्स करके देखेंगे। अगर हमें ज़रूरत महसूस होगी तो थोड़ा सा और शामिल कर लेंगे। बस मकसद ये है कि सारा ही अच्छे तरीके से कोट हो जाए आलूओं का एक एक पीस। तो यहाँ पे बस मैं स्पून की मदद से इसको अच्छे तरीके से कोट कर रही हूँ। अगर आप चाहें तो आप अपने हाथों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अच्छे तरीके से मिक्सिंग करेंगे और उसके बाद देख लेंगे कि अगर हमें और कॉर्नफ्लोर की ज़रूरत है तो थोड़ा सा और शामिल कर देंगे। यहाँ पे मैंने 2 टीस्पून और शामिल कर दिया है। इसको दोबारा से मिक्स कर लेते हैं और इस तरह ये हमने fries की कोटिंग अच्छे तरीके से कर लेनी है। तो लीजिए व्यूवर्स, इसको हमने अच्छे तरीके से कोट कर लिया है। इसको रख देते हैं एक साइड पे और चूल्हे के ऊपर रख देते हैं ऑयल गर्म होने के लिए।
यहाँ पे बस ऑयल गर्म हो चुका है। अब हमने इसके अंदर ये जो हमने पोटैटो के कद्दूकश किए हुए पीसीस हैं वो शामिल कर देने हैं। इसको फैला के शामिल करेंगे। ऑयल गर्म होना चाहिए और अब हम इसको मीडियम फ्लेम पे क्रिस्पी हो जाने तक और गोल्डन हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। जैसे ही एक साइड क्रिस्पी और गोल्डन हो जाएगी, साइड चेंज करेंगे और दूसरी साइड को भी इसी तरह दो से तीन मिनट लगाकर फ्राई कर लेंगे। तो लीजिए व्यूअर्स, आप कलर भी देख सकते हैं कि गोल्डन सा कलर आ चुका है। जितना गोल्डन कलर आपको चाहिए आप उतना गोल्डन कलर इसको दे सकते हैं। अगर डार्क पसंद है थोड़ा डार्क कर लीजिए, लाइट पसंद है तो लाइट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक, एक तो हमारा बैच रेडी हो चुका है, इसको निकाल लेते हैं प्लेट में। और देखने में ये कितने क्रिस्पी लग रहे हैं ना, खाने में उतने ही लजीज और मज़ेदार बने हैं। बच्चों को तो ये बेहद ही पसंद आए हैं, झटपट से ही ये प्लेट खाली हो गई थी। आपने भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है और ट्राई करने के बाद फीडबैक देना मत भूलिएगा। ये जो छोटे छोटे पीसेस हैं इसको भी निकाल लेंगे, जो चंद एक पीसेस रह गए हैं, ताकि ये हम दूसरा बैच डालें तो बिल्कुल ब्लैक होकर ख़राब ना कर दें हमारे दूसरे बैच को। तो चलिए बस दूसरा बैच भी हमारा रेडी हो चुका है, उसको भी हमने बिल्कुल उसी तरह ही फैला कर डाल दिया था और मीडियम फ्लेम पे क्रिस्पी और गोल्डन हो जाने तक फ्राई कर लिया था। इसी तरह ही तीसरा बैच भी रेडी कर लेंगे और इस तरह ही बस हमारे तीनों बैच रेडी हो चुके हैं और मज़ेदार से क्रिस्पी आलू के fries हमने कितनी जल्दी रेडी कर लिए हैं। बहुत ही बेहतरीन आइडिया है, मेहमान आ जाएं तो उनके लिए फटाफट से ही बन जाएंगे। थोड़ा सा चाट मसाला स्प्रेड करेंगे ताकि इसके अंदर एक चटपटा सा फ्लेवर आ जाए। और व्यूअर्स, अगर आप इसको मज़ीद चटपटा बनाना चाहते हैं तो इसके अंदर थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च भी स्प्रेड कर दीजिएगा और थोड़ा सा नमक भी, लेकिन चाट मसाला भी स्प्रेड करेंगे ना तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। तो लीजिए बस देख लेते हैं कि ये हमारे मज़ेदार से crispy fries कैसे रेडी हुए हैं। ऑयल तो आप देख रहे होंगे बिल्कुल भी नहीं नज़र आ रहा है इसके अंदर, ऑयल तो बिल्कुल ही रिड्यूस हो चुका है। और दूसरा आप देखें कितने क्रिस्पी बने हैं, हाथों से ही टूटते जा रहे हैं। तो व्यूअर्स जल्दी से जाइए शाम की चाय के साथ बहुत ही जल्दी बन जाने वाले crispy potato fries ready कीजिए और ख़ूब इंजॉय कीजिए। उम्मीद है व्यूअर्स आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी। इसके साथ ही इजाज़त चाहती हूँ, फिर हाजिर होंगी एक यूनिक और मुनफरिद रेसिपी के साथ। अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा, मुझे भी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।